नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। नए आयोग के लिए पेपरों की सुरक्षा और केंद्र निर्धारण चुनौती। आर ओ ए आर ओ से अधिक टीजीटी पीजीटी परीक्षा के लिए किए गए हैं आवेदन। अब पहले खबर पढ़ लेते हैं। तो अपने गठन के बाद नया शिक्षा सेवा चयन आयोग सबसे पहले सहायक अध्यापक टीजीटी और पीजीटी परीक्षा 22 का आयोजन कराएगा। इस परीक्षा में केंद्र निर्धारण एवं पेपरों की सुरक्षा आयोग के लिए सबसे बड़ी चुनौती होगी। टीजीटी पीजीटी के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर तकरीबन तेरह दशमलव एक नौ लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। इनकी संख्या समीक्षा अधिकारी आर ओ ए आर ओ से भी अधिक बताई जा रही है। R O A R O परीक्षा के लिए करीब दस लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किए थे। यह परीक्षा ग्यारह फरवरी को प्रदेश के अट्ठावन जिलों में दो हज़ार तीन सौ सत्तासी केंद्रों में आयोजित की गई थी। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के इतिहास की यह सबसे बड़ी परीक्षा थी, लेकिन दोनों पालियों में प्रारंभिक परीक्षा शुरू होने से कुछ देर पहले पेपर व्हाट्सएप पर वायरल हो गए थे। पेपर वायरल होने के बाद <clears throat> अभ्यर्थियों ने आंदोलन किया और शासन की परीक्षा निरस्त करनी पड़ी। परीक्षा में केंद्र निर्धारण को लेकर काफ़ी सवाल उठे थे। कई निजी स्कूल भी परीक्षा केंद्र बना दिए गए थे, जिसकी वजह से काफ़ी अव्यवस्था फैली थी। पेपर लीक की जांच अभी पूरी नहीं हुई है, लेकिन अब तक की जांच के आधार पर यही अनुमान लगाया जा रहा है कि किसी केंद्र से पेपर वायरल हो सकता है। आर ओ ए आर ओ के मुकाबले टी जी टी पी टी परीक्षा में ढाई लाख अभ्यर्थी अधिक होंगे। ऐसे में शिक्षा सेवा चयन आयोग को अधिक संख्या में केंद्र बनाने होंगे और केंद्र निर्धारण में विशेष सतर्कता भी बरतनी होगी। पिछले दिनों आर ओ ए आर ओ के साथ पुलिस भर्ती परीक्षा में भी पेपर वायरल होने से घटना के कारण भर्ती संस्थाओं के लिए पेपरों की सुरक्षा को लेकर चुनौतियां बढ़ गई हैं। ऐसे में शिक्षा सेवा चयन आयोग को भी इस चुनौती का सामना करना होगा। आयोग ने अभी टीजीटी पीजीटी परीक्षा की तिथि घोषित नहीं की है। आयोग को नए अध्यक्ष का इंतजार है। लोकसभा चुनाव के बाद परीक्षा तिथि घोषित होने की पूरे के पूरे आसार हैं। तो सबसे बड़ा सवाल खड़ा हो जाता है आखिर कि पहले तो भर्ती नहीं निकलती, भर्ती निकलती है तो पेपर आउट हो जाता है। पेपर आउट होने से साल भर की मेहनत, परीक्षा केंद्रों पर जो व्यवस्थाएं और यहाँ तक जो सरकार की या आयोग की जो तैयारी, वो सब बेकार हो जाती हैं। पेपर लीक एक ऐसा मुद्दा बन गया है जो घुन की तरह हमारे देश और प्रदेश को खा रहा है। इस पर कुछ न कुछ एक कड़ा स्टेप होना चाहिए ताकि ये रुके। फिलहाल टीजीटी पीजीटी भर्ती होनी है, ये भी आप जानते हैं क्योंकि ये बहुत पहले से प्रस्तावित है। अब सबसे बड़ी समस्या यही है कि अभ्यर्थी बहुत ज़्यादा हैं। अब देखने वाली बात यह है कि कैसे आयोग इस पर काम करता है और परीक्षा को सकुशल करा पाता है। कोई भी अपडेट आएगा वो आपको देखने के लिए मिल जाएगा। लास्ट अपनी वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।